स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज मैं यूज़ करने वाली हूँ, देखिए इस तरीके से बच्चों की, बड़ों की कोई भी पुरानी t-shirt हो उनका मैं यूज़ करने वाली हूँ। पुराना t-shirt वाले जो t-shirt टाइप के पजामे होते हैं आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। तो छोटे साइज़ की, बड़े साइज़ की कोई भी t-shirt हो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो सारी टी शर्टों का ही मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ और जो t-shirt वाले लोअर होते हैं पजामे उसका यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले जो सबसे छोटे साइज़ की t-shirt है उसमें से मैं एक रेक्टेंगल पीस कट कर लूँगी। तो जितना बड़ा भी मेरे पास आया, देखिए पीस मैंने कट कर लिया। उसके बाद आपको इस तरीके से क्रॉस में उसमें निशान लगा लेना है। ये देखिए, तो सारी जितनी भी t-shirt है उसमें से मैं इसी तरीके से पीसेस कट कर लूँगी। तो स्लीव में से और फ्रंट में से जहाँ से भी आपके पास इस तरीके से रेक्टेंगल पीसेस निकलते हैं, देखिए मैंने कट कर लिए हैं। तो छोटी t-shirt, बड़ी t-shirt थी कुछ मेरे पास, कुछ लोअर थे, उसमें से मैंने इस तरीके से देखिए पीसेस को कट कर लिया है। तो ये सारे पीसेस मैंने एक ही साइज़ के कट किए हैं। अब हमें क्या करना है, हाफ इंच का डिस्टेंस छोड़ते हुए आपको इसके तीनों तरफ पहले सिलाई लगानी है। तो साइडों से देखिए हाफ इंच का मैंने इसमें डिस्टेंस छोड़ दिया है और उसके बाद तीन तरफ इस पर आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब हमें इसमें कतरनों को फिल करना है। तो यहाँ से जहाँ से ओपन है अच्छे से हम कतरनों को फिल कर देंगे। आप चाहें तो पुराना कॉटन होती है वो भी फिल कर सकते हैं। अब उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे हाफ इंच की सिलाई हमने यहाँ लगाई है, यहाँ पे भी आपको देखिए हाफ इंच की सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। और उसके बाद हम एक क्रॉस में भी इसमें सिलाई लगा लेंगे, जो हमने निशान लगाया है उसी निशान के ऊपर। इससे क्या होगा, आप वॉश करेंगे तो कतरनें इकट्ठी नहीं होंगी एक जगह पे। ये देखिए ये रेडी हो गया हमारा। इसी तरीके से मैं बाकी की पॉकेट्स भी रेडी कर लूँगी। तो जितने भी मैंने कट किए हैं बाकी की पॉकेट्स में रेडी करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने सारी पॉकेट्स इस तरीके से रेडी कर ली हैं। ये देखिए सब में कतरनों को फिल करके तो देखिए कितनी अच्छी थिकनेस से ये बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो अब हम इन्हें आपस में जॉइन करते हैं। तो सारे पीसेस को इस तरीके से रखेंगे और हम इन्हें आपस में जॉइन करेंगे। तो देखिए इसे पकड़ना है इस तरीके से, आपको दोनों को मिलाना है साथ में। और जो हमने हाफ इंच का मार्जिन छोड़ा हुआ था उसी पे आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए ये हमने हाफ इंच का मार्जिन इसीलिए छोड़ा था ताकि हमारी ईजिली इस पे बिल्कुल सिलाई लग जाए। अब ऐसे ही आपको दूसरा पीस भी ज्वाइन करना है। ये देखिए इस तरीके से, और जो हाफ इंच वाला मार्जिन है उसी पे आपको सिलाई लगा लेनी है। इसी तरीके से मैं बाकी की स्ट्रिप्स भी रेडी कर लेती हूँ, फिर हम उन्हें आपस में ज्वाइन करेंगे। ये देखिए तो जितना विड्थ का आप लंबा बनाना चाहते हैं उतने इसमें पीसेस ज्वाइन करने हैं। तो देखिए इसी तरीके से मैंने एक और पीस ज्वाइन कर लिया है।
अब हम इन्हें आपस में जॉइन करेंगे, सारे पीसेस जॉइन करने के बाद। तो देखिए मैंने सारे पीसेस इस तरीके से कर लिए हैं। अब हम इन्हें आपस में जॉइन करेंगे। तो दो दो एक एक करके हमें जॉइन करना है देखिए। तो एक पीस पकड़ना है इस तरीके से और उस पर आपको पूरे पे सिलाई लगा लेनी है। वही हाफ़ इंच के डिस्टेंस पे। देखिए मैंने सिलाई लगा ली, इसी तरीके से मैं सारे पीसेस को जॉइन कर लूँगी। देखिए मैंने सारा जॉइन कर लिया है तो जितना बड़ा आप बनाना चाहते हैं इस तरीके से आपको जॉइन करना है। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारे साइड में है इसे हम कट कर लेंगे, क्योंकि ये t-shirt का कपड़ा है इसलिए इसके रफ एजेस नहीं निकलते। और हम इसे अच्छे से देखिए इसमें डिज़ाइन बना देंगे कट करके। तो जितना भी हमारा ये बीच में इस तरीके से है, इसी तरीके से हमें छोटे-छोटे कट लगा के इस पर डिज़ाइन बना देना है। यहाँ से भी बीच में से भी आपको छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं। ये देखिए मैंने छोटे-छोटे कट लगा लिए इस तरीके से। तो सारे पे लगा लेती हूँ, फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने सारे पे इस तरीके से कट लगा लिए। तो एक तरफ से हमारा इस तरीके से आ जाएगा डिज़ाइन, क्योंकि t-shirt का कपड़ा है तो कोई भी इसके धागे वगैरह नहीं निकलते। देखिए कितने अच्छे से हमारा ये फिनिश हो गया है। इसे इस तरफ से भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से भी देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बना है। तो दोनों तरफ से यूज़ कर सकते हैं, रिवर्सिबल है। और waste katran का हमने यूज़ किया हुआ है, बचे कुचे कपड़े के जो पीसेज होते हैं। और देखिए कितना अच्छा हमारा ये इस तरीके से बन, ये देखिए तो सर्दियों में जैसे बैठने के लिए कहीं भी आप इसे इस तरीके से बना सकते हैं। एज अ कारपेट कहीं बेड के ऊपर बिछाने के लिए, अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो इस तरीके से बिछाने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो मल्टीपर्पज़ है, छोटे साइज़ में, बड़े साइज़ में, बेड के साइज़ में आप इसे ईज़िली बना सकते हैं। और मशीन वॉशेबल है, आप इसे ईज़िली मशीन में वॉश भी कर सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है।